अगर मैं हूँ धर्मिश चोधरी मेरे यूट्यूब चैनल डी धर्मिश में आपका स्वागत करता हूँ दोस्तो बहुत दिन हो गए मैं आपके लिए कोई वीडियो नहीं ला पाया तो आज सुबह सुबह मेरे मन में कुछ बाते हैं जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हू दोस्तो अभी तक अगर आपने ये चैनल सब्स्राइब नहीं किया है तो निचे जाके चैनल सब्स्राइब किजिए और बाजो में रहे बेल आइकन को भी प्रेस किजिए ताके हमारे आने वाले वीडियो की नोटिफिकर्शन आपको सबसे पहले मिल पाए तो दोस्तो शु कुछ लोग हमारे जिन्दिगे से ना जाते तो कैसा होता है और अगर आज जो हम है वो ना होते तो कैसा होता है ऐसे बहुत से सवाल हमारे जहन में आते हैं और उन सवालों के जवाब ना तो हम कभी डून पाते हैं ना तो हम कोशिश करते हैं क्योंकि उनके जवाब जो होत इसी कमिया है जो हमारे अंदर है और उनको हम ना तो नजर अंदाज कर सकते हैं ना तो उसे दूर कर सकते हैं तो हम उन्हें देखना ही नहीं चाहते तो बहुत सारी बाते हैं जिसको हम पहले ही एजिम कर लेते हैं जैसे के हमारी पड़ाई, हमारी रिलेशन्शिप, हमारी लाइफ, हमारी जिन्दगी के तीन या चार स्टेप चलके उस आधार पे, उस अनुमान पे हम हमारी पूरी जिन्दगी प्लान कर लिए और अगर ऐसा नहीं होता है, तो हम अंदर से तूट जाते हैं। तो बेटर है कि आप जो भी एज्यूम करो, चाहे अपने दोस्तों के बारे में हो, चाहे अपने लाइफ के बारे में हो, या श्टेडी के बारे में हो, या अपनी जॉब के बारे में, जो भी एज्यूम करो वो रियलिस्टिक होना चाहिए, क्योंकि जितना आप रियालिटी स में कुछ बहतर नाम हो लेकिन मुझे यह लगता है कि पड़ाय हमें इसलिए भी करनी चाहिए ताकि हम टिक पाए कहीं भी चाहे हमारी लाइफ में आने वाले प्रॉब्लेम्स के सामने हो या हमारी जॉब में फेस होने वाले नई नई उपरचिनिटी के बारे में हो या दूस हम इस बार यह सोचते हैं कि हम वही पढ़ेंगे जो हमारे कोर्स में आता है वही पढ़ेंगे जो हमारे सब्जेक्ट में आता है या वही पढ़ेंगे जो हमें पढ़ाया जाता है लेकिन हमारे सब्जेक्ट के अलावा भी बहुत सारी ऐसे बात है जिनको हम नहीं देखवा तो हमें हमारी फिल्ड के साथ साथ दूसरी फिल्ड का भी नॉलेज होना चाहिए हमारे पढ़ाई के बुक्स के अलावा हमें दूसरी बुक्स भी पढ़नी चाहिए ताकि हमें दूसरे फिल्ड के बारे में भी पता चले अगर कोई इंसान हमारे सामने आता है तो पहले तो य अधार पर या वैसे ही बात कीजिए जैसे वो या तो चाहता है या उसके solution के नजदी इकलाता है तो वैसे अगर आप बात करेंगे तो बहुत जल्दी आप लोगों के साथ जूड़ जाओगे अगर आप सीचुआशन को बेटर तरीके से मैंच कर सकते हो तो मुझे नहीं लगता कि आपकी लाइफ में आने वाली जो प्रॉब्लेम्स वह आपको ज्यादा तक्रिव देपाएगी और आजूम तो करना ही हैं name पर रिमिंग खेते हैं की सपने देखना कभी बंुदमत करो और ओर एज, Segwork 003 00場 आपको सपने देखने से कोई नहीं रोग सकता है अगर आपको सपने सच करने हैं Songist का तो है लोग कहते हैं लोग नहीं वैसे सोचा ही जाता है माना जाता है कि अगर आप को वो करनाया कर नहीं हुआ तो अगर आपको ये जरकन आता है तो ज्यादा आपका वक्त नहीं लेते हुए उम्मेद करता हूं कि आप बोर्ड नहीं होगे तो अगर आपको यह वीडियो पसंद आता है तो प्लीज सब्स्राइब किजिए लाइक किजिए और शेर किजिए थेंक यू सो मच कीप कनेक्ट विट में हैव नाइस टे